नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। हम इस वक्त shamli विधानसभा क्षेत्र में हैं। मेरे साथ हैं बीजेपी विधायक और उम्मीदवार तेजिंदर निर्वाल जी। तेजिंदर जी, बड़े आप अनोखे ढंग से प्रचार कर रहे हैं, अपने मतदाताओं को आप पॉलिसी दे रहे हैं। ये पॉलिसी क्या है? Insurance policy.
ये <laughs> ये Insurance Policy है एक तरह से।
जी।
उसमें आपको कैशलेस काम करना होता है।
जी।
केवल एक बटन दबाना है।
अच्छा।
और अगले पाँच साल के लिए आपका मान सम्मान, आपका स्वाभिमान, आपके बच्चों का भविष्य, आपकी जान माल की सुरक्षा, आपके लिए बहुत सारी सरकारी योजनाएं और बहुत सारी सरकारी सुविधाएं, बड़े बड़े हाईवे, चौबीस घंटे बिजली, आपका बिना किसी भयमुक्त समाज, वो सारी चीज़ें इस एक पॉलिसी में कवर होती हैं।
जी। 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 जी।
उसमें कैशलेस पॉलिसी केवल पाँच साल में एक किस्त जाती है इस पॉलिसी की।
एक ही किस्त जी, जी।
एक बार बटन दबाना होता है केवल, और अगले पाँच साल बेखौफ होकर आप रहें, आपको कोई परेशान नहीं कर सकता, कोई तनाव आप पे नहीं रहेगा।
जी। जी। जी।
फिर बाकी सारा काम उस कंपनी का है जिसका नाम भारतीय जनता पार्टी है।
जी, जी।
और मैं उस बीजेपी कंपनी का एजेंट हूँ।
जी, उस बीजेपी कंपनी का एजेंट है और यही आप मतदाताओं को आश्वासन दे रहे हैं कि आप बटन दबाइए, आपको ये सब चीजें मिलेंगी।
एक बटन दबाते ही पाँच साल सुरक्षित हो जाएं, सारी योजनाएं मिल जाएं, इतनी सारी सुविधाएं मिल जाएं, और बिल्कुल भयमुक्त वातावरण में आप अपना काम कर सकें, आपके बच्चों का भविष्य सुरक्षित हो।
जी। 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 जी।
तो ये शायद कोई सी कंपनी दे नहीं पाती होगी।
जी। और अ, आप पाँच साल विधायक रहे, ऐसी कौन से बड़ी उपलब्धियां हैं जो आप जनता के बीच में बता रहे हैं आपने अपने कार्यकाल के दौरान जो की है?
वैसे तो सबसे बड़ी उपलब्धि है कि विपक्ष कोई आरोप ही नहीं लगा पा रहा हम पे, ना विकास के बारे में चुप हो जाते हैं, उनसे हम कानून व्यवस्था की <laughs> बात करते हैं तो प्रशंसा करने लगते हैं।
अच्छा। जी। जी।
<coughs> उनसे सरकारी योजनाओं के बारे में बात करते हैं तो उन्हें हैरत होती है कि इतनी सारी योजनाएं आ कहाँ से गई, क्योंकि उनके समय योजना आती नहीं थी, योजनाओं का प्रचार होता था और पैसा सारा इतर वालों के यहाँ पहुँच जाता था, जहाँ ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ करोड़ रुपए मिल रहे हैं, वो ऐसे लोगों के पास पैसा पहुँच जाता था।
जी। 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 जी।
पहले सरकारें इतना, मैं आपको बताऊं कितना विभत्स चेहरा था। पहले आप तो चूंकि मीडिया से हैं, बारह हज़ार कुंटल अनाज सड़ गया, तीस हज़ार कुंटल अनाज सड़ गया, पच्चीस हज़ार कुंटल अनाज सड़ गया, ये खबरें अक्सर आती थी मीडिया में।
जी।
वो अनाज सड़ा दिया जाता था सस्ती दरों पर या जीरो पेमेंट पर, वो शराब फैक्ट्री वालों को दे दिया जाता था, लेकिन अपने देश के लोगों को भूखा मरने के लिए छोड़ दिया जाता था।
जी। जी।
आज मोदी जी सारे देश के अस्सी करोड़ लोगों को भोजन उपलब्ध करा रहे हैं।
जी।
आज देश में किसी आदमी को भूखा नहीं सोने देते हम।
जी।
तो पहली सरकारों का चेहरा आप इसी से अंदाजा लगाएंगे, तैंतालीस करोड़ आदमी तेंदुलकर समिति की रिपोर्ट के अनुसार भूखा सोता था देश में, और उसे भूखा सोने दिया जाता था और शराब माफियाओं को सारा बेच दिया जाता था अनाज सड़ाने के बाद में।
जी। जी।
तो ये उनका एक चेहरा आप देख समझ सकते हैं कि कैसे अंदर तक कितनी क्रूरता उनके अंदर थी।
जी।
आज मोदी जी मिले, मोदी जी जैसे बेटे को पैदा करने में सौ साल लगते हैं किसी माँ को।
जी। और राष्ट्रीय लोकदल का गठबंधन अब समाजवादी पार्टी के साथ है, तो अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जाटों का वोट तो भैया हमारे पास है इस बार।
नहीं, अखिलेश जी को तो जाटों का नाम लेके बात भी नहीं करनी चाहिए।
जी।
और चौधरी अजीत सिंह अगर जिंदा होते तो मैं नहीं समझता कि मुलायम सिंह या अखिलेश से गठबंधन हो सकता था।
जी।
जिन लोगों ने कुछ साल पहले उनका चेहरा हमारे सामने है, हर मामले में उन्होंने एक पार्टी को दंगे हुए, सिर्फ एक पक्ष को मुआवजा दिया आपने।
जी। जी। जी।
क्यों ट्रैक्टर जो नहरों में डाल दिए गए थे, जो किसान मार दिए गए थे, उनको मुआवजा नहीं बनता था।
जी।
एक पक्ष के लोग उनके देखते देखते मर गए, उनके लिए कोई मुआवजा नहीं।
जी।
कहाँ था उस समय अखिलेश जी का चेहरा है?
जी।
कहाँ थी उनकी मानवता?
जी।
आज वो वोट पाने के लिए, और सही मायने में तो कहीं सारी दुनिया समझ रही है कि अखिलेश जी ने जयंत जी का एक तरह से इस गठबंधन में भी उनको साथ मिलाकर धोखा दिया है।
जी।
सारे प्रत्याशी अपने समाजवादी के लोग उतार लिए, और ये वही चेहरे हैं जो समय दंगे के समय <coughs> अत्याचार कराने में शामिल थे।
जी। जी।
तो वो सारी चीज़ पहले भी तीन बार गठबंधन हुआ है सपा का से, हर बार सपा ने धोखा दिया है।
जी। जी। इस बार भी हुई है।
और फिर माननीय अमित शाह जी का बयान आपने सुना, जो अपने पिताजी और चाचा जी की नहीं मान सकते वो किसी और की क्या मानेंगे।
जी। जी।
उन पर भरोसा करना सबसे बड़ी भूल है उनके जीवन की।
जी।
वो अगर मुख्यमंत्री बनने की स्थिति में आए तो वो इनकी भी बात नहीं सुनेंगे।
जी। और जब चुनाव की घोषणा नहीं थी उससे पहले बीजेपी कह रहे थे हम विकास के मुद्दे पर जनता के बीच में जाएंगे। कल अमित शाह जी ने बयान दिया है कि जो सपा बसपा है वो जब हम 370 हटा रहे थे तो जो लोग उसके विरोध में थे उनके साथ खड़े थे। तो अब विधानसभा चुनाव में 370, 35 है, राम मंदिर, अयोध्या, ये बनारस, ये सब क्यों?
नहीं, वो राष्ट्र की सुरक्षा का मुद्दा है।
जी।
तीन सौ सत्तर तो सबसे बड़ा मुद्दा था भारत के लिए, उसकी चर्चा चुनाव में स्वाभाविक है चर्चा आएगी उसकी।
जी। जी।
वो तो सिर्फ हम दिखाते कि जो इतना असंभव कार्य जिसको मानते थे हमने वो भी कर दिया।
जी। जी।
और वो देश के हित में था। इतने कई लाख ब्राह्मण लोग यहाँ शरणार्थी का जीवन जी रहे हैं अपने देश में।
जी।
वो जो बात करते हैं हर समय वो, लेकिन वोट बैंक के लिए उस पर आवाज़ नहीं उठा पाते।
जी।
यही वो लोग हैं जो बात तो करते हैं मुस्लिमों की, लेकिन चाइना के खिलाफ बोलते हैं, चाइना के पैर दबाते हैं, उनकी मुखबिरी करते हैं हमारे दल।
जी। जी।
वो चाइना में कितना अत्याचार मुस्लिम पे हो रहा है, कोई बोलता है क्या?
जी।
तालिबान में किस तरह अफगानिस्तान में अत्याचार करे, कोई बोलता है क्या?
जी।
सिर्फ यहाँ वोट लेने के लिए बात करते हैं मुस्लिमों की वो, जबकि भाजपा मुस्लिमों को सारी योजना में बड़ी हिस्सेदारी दे रही है।
जी।
उनकी आबादी के प्रतिशत से लगभग लगभग दो गुने से ज़्यादा हर योजना में उनका हिस्सा है।
जी।
तो बिना भेदभाव के हम काम करते हैं।
जी।
हमारी हर योजना हर बेटी के लिए है, चाहे उसका नाम सुनीता हो चाहे उसका नाम सलमा हो।
जी।
अखिलेश जी की योजना केवल सलमा के लिए आती थी, सुनीता के लिए नहीं आती थी।
जी, नहीं है।
उस समाज के बंटवारे का ही उनकी वो फैल उनके जीन्स में है बंटवारा करना, उनके डीएनए में है ये।
जी। डीएनए में। और अगर हम बात करें अभी किसान आंदोलन के दौरान खासतौर पर पश्चिम में एक बड़ी नाराजगी देखने को मिल रही थी, लगता है कि वो नाराजगी दूर हो गई है, राह आसान है?
उस समय बहुत से दलों का समर्थन था उस आंदोलन को।
जी।
अब सभी दल अपने अपने खेमों में लौट चुके हैं।
जी।
उस समय तो सपा, बसपा, लोक दल या कांग्रेस सभी के लोग उसमें शामिल थे, लेकिन अब सब अपने अपने दलों के लिए काम कर रहे हैं, इसलिए बहुत बड़ी संख्या और नाराजगी की नहीं है।
जी। जी। जी।
और फिर माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस तरह से सर झुकाकर माफ़ी मांग कर इसे वापस लिया है, वो उस व्यक्ति ने किया है जिसको ना चाइना झुका सकी, ना अमेरिका झुका सका, ना दुनिया की कोई ऐसी शक्ति नहीं झुका सकी, और वो किसानों के सामने झुक गए।
जी। जी। जी।
तो इतना बहुत बड़ी बात है प्रधानमंत्री ने जिस तरह से उसको वापस लिया राष्ट्र में कानूनों को, और वो बात किसान भी समझ रहे हैं।
जी। जी।
अब किसान उस बहकावे में नहीं आ रहे। अस्सी प्रतिशत वोट किसान का हो या जाट भी हो, भारतीय जनता पार्टी को मिलने जा रहा है।
जी। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी भी अब तो मैदान में, कितनी इनको किस चुनौती के रूप में देखते हैं?
नहीं, उन्हें चुनौती तो किसी को भी नहीं देखते हम, कोई चुनौती नहीं है।
जी।
साढ़े तीन सौ से ज़्यादा सीट लेकर हम आ रहे हैं, कोई चुनौती नहीं है सामने।
जी। जी। तेजेंद्र जी, आखिरी प्रश्न, विधायक के तौर पर दोबारा निर्वाचित होते हैं तो ऐसे कौन से काम अधूरे बचे हैं जिनको प्राथमिकता के आधार पर करना चाहेंगे?
कुछ काम मेरे पिछली योजना में मैंने उठाए थे, जैसे औद्योगिक पार्क का था, वो है।
जी। जी। जी।
मैं चाहूँगा कि शिक्षा के लिए एक अच्छा एक ऐसा स्तर बने कि shamli में सारी चीज़ें हैं, सारे संसाधन हैं, केवल हायर एजुकेशन की तरफ shamli बढ़े अच्छी तरह से और एक बड़ा सेंटर बने हायर एजुकेशन का, ये मेरे मन की इच्छा है।
जी। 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 जी।
बाकी तो बेसिक ज़रूरतें हैं, मान लिया यहाँ पे अंतर्राज्यीय स्तर का बस अड्डा हो, स्टेडियम हो, ये सारी बड़ा हॉस्पिटल हो, ये सारी चीज़ तो रहती हैं, लेकिन एजुकेशन का बड़ा सेंटर सामने बनने की बहुत बड़ी संभावना है, तो उस तरफ मैं ज़रूर कुछ काम करना चाहूँगा।
जी। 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 बहुत धन्यवाद तेजेंद्र जी। तो ये थे shamli के विधायक तेजिंदर निर्वाल जी, जो एक बार फिर से मतदाताओं के बीच जा रहे हैं, अपनी उपलब्धियां बता रहे हैं, आगे क्या काम करेंगे वो प्राथमिकताएं भी बता रहे हैं। निर्णय जनता को लेना है, देखना होगा कि 10 मार्च को क्या परिणाम रहता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे आप Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।